नमस्कार दोफ तो रिती ग्रोफन के आगामी फिलम फाइटर जीफ का चार पास दिन पहले टीजर आये था फाइटर फिलम में रिती ग्रोफन के फाथवा दीपी का पादुकॉन और निल कपूर भी मुख्य भूमिका में नजर आने वाले हैं फाइटर फिलम का बजट डाइफो क्रोड रुपे का है फिलम के डाइरेक्टर फिदारत आनंद जिनोंने पठान और वाड जेफी बलोगबफटर फिलमें दी है हमारे बीच से और सबसे बड़ी खुसकबरी की बात ये है कि फाइटर फिलम 25 जनवरी 2024 में रिलिजोगी डाइरेक्टर फिदारत आनंद हर फाल एक नया गिफ्ट देते हैं यानि कि हैर एक नई फिलम देते हैं हर फाल 2023 की फुरुआत पठान फिलम से हुई थी और पठान फिलम 25 जनवरी को रिलिज हुई थी फिनिमा गरोम में पठान फिलम का बजट डाइफो करोड रुपे था और पठान फिलम ने बड़ी बड़ी फिलमों का रिकोर्ड तोड़ दिया था वो भाई लोग दिल फे लाइक और संस्क्राइब जरू करके जाना यार भाई रिची ग्रोफन भाई के लिए और फाइटर फिलम के लिए और डिरेक्टर फिदार्ट आनंद के लिए यही नहीं अभी और सुनिए फाइटर फिलम अजार परशेंट पर लोग बोस्टर होने वाली है क्योंकि 25 जनवरी को रिली जोगी पठान की तरह दमाका कर देगी फाइटर फिलम भी फिनिमा करों में और निचे वाली फटी की फटी रह जाएगी सब की भाई लोगो और मित्रों मित्राणी और फाइटर फिलम का ट्रेलर जनवरी के फुरुआत में आने वाला और बहुत बड़ा दमाका होने वाला है फाइटर फिलम के ट्रेलर के अंदर है पठान फिलम से 55 क्रोड के ज्यादा बजट में बनी है फाइटर फिलम और फाइटर फिलम 2024 में अफिफुरुआत करने वाली है कि पैसो के फात्फात इज़त भी बरपूर कमाने वाली है फाइटर फिलम वायू सेना पर आदारित है यानि की इंडिन एर्फॉर्स पर आदारित है फिलम में फाइटर पलेनों की लड़ाई दिखाई जाएगी और फाइटर फिलम में दिपी का पादुकुण और रिती ग्रोफन का रोमान्स देखने को मिलेगा किस वीस करते हुए नदर आएगी दिपी का पादुकुण और रिती ग्रोफन है तो भाई फायटर फिलम में देश बक्ती बरपूर देखने को मिलने वाली और इंडिन एरफोर्स पर बेश टाई है फिलम में और कौन-कौन भाई लोग रितिक रोफन की फायटर फिलम का इंतजार कर रहे हैं कौमेंट में जरूर बताना हो यारो अपने चोटे बाई के लिए एक दम पूरा सपोर्ट बना रहे हो लाइक संस्क्राइब कॉमेंट किया अगरो बाई ताकि मेरा भी पूरा उफला बना रहे है और मैं भी आपके लिए मूवी अपटेट लेके आता रहूं अगरो मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो नहीं यह मजाक हो रहा है एक सेकिंड यार मजाक हो रहा है ठैंक्स वर वाचिंग टाटा बैबै मिलते दोफ तो एक और कड़क वीडियो के फास्त अपते के लिए लिवदाज जे हिंद जे बार्त